Welcome to the next video of series आपके सवाल मेरे जवाब, और इसमें मैं जवाब देता हूं आपके सवालों के जो आप मुझसे पूछते हैं मेरे Instagram page के ऊपर और मेरे YouTube channel के ऊपर। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, एक छोटी सी बात मैं आपको कहना चाहूंगा कि ये सीरीज तब तक कंटिन्यू रहेगी जब तक आप मुझसे सवाल पूछते रहेंगे। अगर आप मुझसे सवाल नहीं पूछेंगे तो मैं सीरीज को कंटिन्यू नहीं कर पाऊंगा। So please keep asking questions, चाहे आप Instagram पे पूछें या आप मेरे से YouTube channel के ऊपर पूछें, आप किसी भी लैंग्वेज में आप मुझसे पूछ सकते हैं, मुझे सिर्फ समझ में आनी चाहिए। That's it. तो चलो शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। सो, पहला सवाल हम ले रहे हैं अनिल का। हेलो सर, मैं जब भी स्टेज से पिक्चर खींचता हूं तो कॉर्नर पर बैठे लोग ब्लर हो जाते हैं, प्लीज ऑटो फोकस के बारे में कुछ बताइए। सो, अनिल, यहां पर कुछ चीजें हैं जो कि आपको कंसिडर करनी पड़ेंगी। इसका जवाब बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं हो सकता। सबसे पहली चीज तो देखने वाली ये होगी कि आप किस अपर्चर पे शूट कर रहे हैं। दूसरा, हमें यह देखना पड़ेगा कि आपका जो लेंस है, कहीं उस लेंस के अंदर ही क्वालिटी इशू तो नहीं है कि वो एजेस की तरफ से सॉफ्ट हो। और तीसरी चीज ये है कि आप फोकस कौन सा मोड यूज कर रहे हैं। सो, यहां पर होता यह है कि यूजुअली मैंने लोगों को देखा है कि वो आई ऑटो फोकस के ऊपर ही रखते हैं। आई ऑटो फोकस में होता क्या है कि वो जो भी आगे पीछे होता है उसकी आई डिटेक्ट करता है। और कई बार जब सर्कल इस तरीके का होता है, आप राउंड में या सेमी सर्कल के अंदर जब लोग खड़े होते हैं और आप अपर्चर यूज कर रहे हैं 2.8 का, f4 का या 5.6 का भी, तो वहां पर प्रॉब्लम ये होती है कि डेप्थ ऑफ फील्ड की वजह से, क्योंकि डेप्थ ऑफ फील्ड शैलो हो जाती है, तो एजेस पे जो लोग बाहर की तरफ हैं वो सॉफ्ट हो जाते हैं। तो उसका तरीका ये है कि आप जब भी फोकस करें तो पहली बात आपका फोकसिंग मोड उस वक्त सिंगल फोकस पे होना चाहिए। सिंगल फोकस पर जब होगा तो आप खुद सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको फोकस कहां पे रखना है। सो आप जो फोकस रखेंगे वो सेंटर में जो आदमी सबसे पीछे है उसके ऊपर नहीं रखना है आपको। आपको यहां साइड में जो कि मीडियम पे होगा, ना तो वो सबसे आगे हो ना वो सबसे पीछे हो, उसके ऊपर आपको फोकस पॉइंट रखना होगा। तब आप फोटो खींचेंगे तो आपके पास में सारे लोग प्रॉपरली फोकस के अंदर आएंगे, कोई भी आउट ऑफ फोकस नहीं होगा। सो, एक तो ब्लर का रीजन ये हो सकता है कि because of shallow depth of field focus आपका वहां पर आउट हो जाता है। दूसरी चीज जो मैंने कहा कि आपके लेंस की क्वालिटी पे डिपेंड करता है। सो आपको स्पेसिफिकली ये देखना पड़ेगा कि आप कौन सा लेंस यूज कर रहे हैं। आप क्योंकि वेडिंग कर रहे हैं तो आपको प्रीमियम क्वालिटी के लेंसेज यूज करने चाहिए, क्योंकि जो लो क्वालिटी के लेंसेज होते हैं वो सेंटर में शार्प होते हैं लेकिन एजेस के अंदर वो सॉफ्ट हो जाते हैं। तो ये भी एक उसका रीजन हो सकता है। और तीसरी चीज ये है कि आपको ग्रुप से थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करना पड़ेगा। मैं जानता हूं कि आप ऑलरेडी डिस्टेंस मेंटेन कर रहे होंगे ताकि सारे के सारे लोग आपको फोकस में मिल जाएं, लेकिन कई बार मैंने ये देखा है कि लोग वाइडर फोकल लेंथ को यूज करते हैं और ग्रुप के काफी क्लोज आ जाते हैं। तो जितना आप ग्रुप के क्लोज जाएंगे उतना ही वहां पे depth of field again shallow हो जाएगी। सो आप नॉर्मल लेंस को यूज कीजिए, लेकिन ग्रुप से डिस्टेंस को मेंटेन कर लीजिए, तो वहां पर आपकी शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड खत्म हो जाएगी और वहां पर आपके सभी लोग फोकस के अंदर आएंगे। अगला सवाल पूछा है सुमित ने, तो सुमित पूछ रहे हैं sir Nikon Z six two के लेंसेज चेंज करने की टेक्निक बताएं, twenty four seventy M M to eighty five M M change करते हैं तब सेंसर पर डस्ट ना आए। सो सुमित, आपका सवाल बहुत इंटरेस्टिंग है, दिखने में बहुत सिंपल लग रहा है, लेकिन एक्चुअल में बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं। यहाँ तक कि जो मेरे असिस्टेंट्स हैं वो भी कई बार ये गलती करते हैं। और ख़ासतौर पर मिररलेस जो कैमरास हैं उनके सेंसर्स ओपन हैं, उसके ऊपर कोई भी सेफ्टी नहीं है। जैसे ही आप लेंस उस पर से हटाते हैं तो सीधे सेंसर सामने आता है जो कि डस्ट इमीडिएटली कैप्चर कर सकता है। सो मैं यहाँ पर आपको एक टेक्निक बता रहा हूँ, टेक्निक नहीं है, बेसिकली एक सही तरीका है जब आपको लेंसेज को बदलना चाहिए, फिर चाहे आप मिररलेस यूज कर रहे हो या डीएसएलआर यूज कर रहे हो। तो यहाँ पर मेरे पास में एक camera है, ये Z5 है और यहाँ पर इसका ये लेंस है। इस लेंस को मैं आपको इस पे लगा करके दिखाता हूँ। सबसे पहली चीज मैंने ये देखी है कि लोग क्या करते हैं, camera के ऊपर से कैप को हटा देते हैं, उसके बाद में वो लेंस के ऊपर से कैप हटाते हैं, पर ऐसा नहीं करना है। आपको लेंस के ऊपर से कैप पहले हटानी है। ये हमने कैप हटाई एंड now अब लेंस को आप एक तरफ साइड में रख दो और उसके बाद आपको इस सेंसर को ओपन करना है। यहाँ पे सिंपल इसका कवर लगा हुआ है, पर अगर आपके पास में कोई लेंस भी लगा हुआ है तो उस लेंस को आप तब खोलेंगे जबकि आपका जो दूसरा लेंस है उसके ऊपर से कवर हट चुका होगा। दूसरी चीज यह है कि आपको जब camera के ऊपर से लेंस बदलना है तो आपको camera को ऑफ करना है। ऑफ करने के बाद में 10 तक गिनना है, यानी कि कम से कम 10 से 15 सेकंड का आपको गैप देना है ताकि जो सेंसर है उसके अंदर अगर स्टैटिक चार्जिंग है तो वो खत्म हो जाए और उसके ऊपर डस्ट कैप्चर ना हो। और अगली बात, आप camera को इस तरीके से पकड़ें, इसको खोलिए, खोलने के बाद में यहां से आप इसको इस तरीके से लगाइए एंड डन। सो ये है सही तरीका लेंसेज को चेंज करने का। अगला सवाल है आशीष तीर्थ का। Thank you Vipin sir, I have Nikon Z six two F four kit, I want to move to cinematic video, can you please suggest which lens is best? Ashish, ये एक ऐसा सवाल है जो कि ज़्यादातर लोग मुझसे पूछ रहे हैं। इसका जो जवाब है वो मैं आपसे एक सवाल पूछ करके शुरू करूंगा।
आपकी कौन सी फेवरेट फोकल लेंथ है? मैं आपको अगर बोलूं कि आपको 70 mm यूज़ करना चाहिए या 24 mm यूज़ करना चाहिए, 35 mm यूज़ करना चाहिए, तो वो बिल्कुल गलत होगा, क्योंकि सबसे पहले आपको ये देखना है कि आप किस फोकल लेंथ के ऊपर शूट करना चाहते हैं। आपको ज़्यादा वाइडर शॉट पसंद आते हैं, आपको मिड शॉट ज़्यादा पसंद आते हैं, आपको क्लोजअप शॉट ज़्यादा पसंद आते हैं, क्योंकि एक सिनेमाटोग्राफर के पास में तीनों वैरायटी होनी चाहिए। आप सिर्फ वाइडर शॉट से सिनेमैटिक वीडियो नहीं बना सकते, आप सिर्फ मिड शॉट से सिनेमैटिक वीडियो नहीं बना सकते और आप सिर्फ क्लोजअप्स के साथ वीडियो नहीं बना सकते। सो आपके पास तीनों आपके पास ऑप्शंस होने चाहिए। अब मेरी जो फेवरेट चॉइस होती है वो होती है 24-70 f2.8, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो काफ़ी हैवी लेंस है और उस हैवी लेंस को अगर आप गिम्बल के साथ यूज़ करेंगे तो बहुत ईजी नहीं रहता। और सिनेमैटिक के अंदर प्रेफरेंस होती है 1.8 लेंसेज की और छोटे प्राइम लेंसेज की। मेरा सजेशन आपको ये रहेगा कि पहले आप एक जूम लेंस यूज़ कीजिए 24-70, और या आपके पास में कोई किट लेंस है, कोई भी जूम लेंस है, उसको आप यूज़ कीजिए और उसमें देखिए कि आपके पास में कौन सी फोकल लेंथ आपकी फेवरेट है। सो एक तो अगर आपको लगता है कि आप 30 पर शूट करते हैं ज़्यादा या 35 पर शूट करते हैं तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है गो फॉर 35। और अगर आप ज़्यादा 60 पर शूट कर रहे हैं या 70 पर शूट कर रहे हैं तो आपके पास ऑप्शन है 50 या 85। पर सिनेमैटिक वीडियोस के लिए एक फोटोग्राफर के पास में तीन लेंसेज होने चाहिए, एक 50 mm की फोकल लेंथ, एक 35 mm की फोकल लेंथ या 28 mm की फोकल लेंथ और एक 85 mm की फोकल लेंथ। तो अगर आपके पास में तीन लेंसेज होंगे तो आप बहुत अच्छे से सिनेमैटिक क्वालिटी के वीडियोस को प्रोड्यूस कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो ताकि वो भी ज़्यादा सवाल पूछ सकें, और जितने ज़्यादा सवाल आएंगे उतने ही ज़्यादा जवाब मैं आपको दे पाऊंगा और इस सीरीज को कंटिन्यू रख पाऊंगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। Thank you so much for watching this video.